हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज आप देख रहे होंगे, आपको लग रहा होगा कि अरे ये क्या लिखा हुआ है, बच्चों को क्या सिखाएं, कैसे सिखाएं, क्यों सिखाएं। आप सोच रहे होंगे ये वीडियो कैसा बन रहा है। ये वीडियो दोस्त बहुत सारे पेरेंट्स से मेरी बातचीत होते रहती है। वे लोग हमसे हमेशा एक चीज़ पूछते हैं कि सर आप ये बताइए कि हम अपने बच्चे को कैसे पढ़ाएं, मेरा बच्चा पढ़ता ही नहीं है, मेरा बात नहीं सुनता है, घर में खाना नहीं खाता है, मेरा बात नहीं सुनता है, मेरा पैर नहीं छूता है, बहुत सारा बात होता है सर, कैसे बच्चों को सिखाएं, क्या सिखा दें सर, आप कुछ कीजिए ना, बताइए ना। तो हमको लगता है कि इसका आंसर बता पाना, इसका उत्तर बता पाना 15-20 मिनट के वीडियो में संभव नहीं है दोस्त। और किसी चीज़ को बता देना, घोर के पिला देना संभव ही नहीं है। बच्चे के अंदर में जो विकास होता है किसी एक आदमी के बस से बाहर की बात है। ये एक सम्मिलित मिला-जुला एक टीम वर्क है। इस टीम में सबको बराबर का अपना एफर्ट लेना पड़ेगा। टीचर लोग को अपना एफर्ट लेना पड़ेगा, माता-पिता को अपना एफर्ट लेना पड़ेगा, बच्चों को अपना एफर्ट लेना पड़ेगा, समाज को एक अलग अपना एफर्ट लेना पड़ेगा। यानी अगर सब लोग मिलेंगे तब जाकर एक बच्चे का सर्वांगीण विकास हो सकता है। आप बोलेंगे सर जी को, सर जी क्या करेंगे, सर जी घोर के पिला दें बच्चे को। सर जी के पास बच्चा एक घंटा रहता है या फिर चार घंटा रहता है, पाँच घंटा रहता है, आपके पास तो पूरा अट्ठारह उन्नीस घंटा रहता है, तो आप क्या करते हैं? तो यहाँ पर टीचर पेरेंट्स को ब्लेम नहीं कर सकते, पेरेंट्स टीचर को ब्लेम नहीं कर सकते, कोई किसी को ब्लेम नहीं करता। बच्चे एक दूसरे को देख सुन के सीखते हैं। हमको देखते हैं, आपको देखते हैं, पूरे समाज को देखते हैं, कौन क्या करता है उसके हिसाब से हर लोग काम करता है। हम भी तो वही करते हैं, आप भी तो वही करते हैं। समाज को देखते हैं, अरे फलना लोग ऐसा किया, हम भी वैसा ही करेंगे। फलना लोग हमको दो बिस्किट दिया तो हम भी उसको दो बिस्किट देंगे। हम भी तो देखा देखी करते हैं। इसमें एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ हम आपको लास्ट में एक कहानी सुनाएंगे दोस्त। वो कहानी इतना ज़बरदस्त है, इतना पावरफुल है, वो मेरा कहानी नहीं, Sandeep Maheshwari, आप लोग तो जानते होंगे उनका नाम, उनको किसी पहचान बताने के वो मोहताज नहीं है। उनका एक स्टोरी हम आपको बताएंगे लास्ट में। वो कहानी आपके बच्चे के लिए रामबाण होगी। ज़रूर उस कहानी को देखिएगा जो कि लास्ट में हम आपको बताने वाले हैं। कहानी लास्ट में बताएंगे, पहले सारी चीज़ों को आपके साथ शेयर करते हैं, फिर उस कहानी के बारे में हम लोग बात करेंगे। बहुत लाजवाब कहानी है, आपके बच्चे के लिए है, आपके लिए है, हमारे लिए है, दुनिया में हर इंसान के लिए है, किसी एक बच्चे के लिए नहीं है वो कहानी, हर लोगों के लिए है वो।
चलिए लेट ना करते हुए हम आपको बताना शुरू करते हैं कि हम लोग को क्या सिखाना चाहिए। तो सबसे पहला चीज़ है कि हम लोग को बच्चों को एक अच्छा इंसान बनने के लिए सिखाना चाहिए। सबसे पहले कोई एक सही इंसान बन जाए। हम लोग घर में कुछ और करते हैं, हम लोग जगह जगह पर अपना रूप बदलते रहते हैं दोस्त। कभी होता है आपके साथ एक अलग व्यवहार, उसके साथ एक अलग व्यवहार, उसके साथ एक अलग व्यवहार। ये गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, लेकिन बच्चे को सही चीज़ सिखाइए, एक अच्छा इंसान बनने के लिए सिखाइए। तो आप बोलेंगे अच्छा इंसान कैसे बने सर? उनको अच्छे अच्छे लोगों की कहानियाँ सुनाइए। वो मोबाइल देखते हैं, टीवी देखते हैं, उनको एक उस तरह का किताब ला के दीजिए जिससे कि वो, जैसे आप अच्छे अच्छे लोग का क्या हो सकता है, महात्मा गांधी हो सकता है, सुभाष चंद्र बोस हो सकता है, लाला लाजपत राय हो सकता है, वीर कुंवर सिंह हो सकता है, छत्रपति शिवाजी महाराज हो सकते हैं, महाराणा प्रताप हो सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे लोगों का कहानी सुनाइए। अगर बच्चे को साइंस में इंटरेस्ट है तो उनको आइंस्टाइन की कहानी सुनाइए, थॉमस अल्वा एडिसन की कहानी सुनाइए, उनको न्यूटन की कहानी सुनाइए, उनको आइंस्टाइन का कहानी सुनाइए, उनको हॉकिंग साहब का कहानी सुनाइए, हमारे यहाँ जो सी वी रमन साहब है उनका कहानी सुनाइए, होमी जहांगीर भाभा का कहानी सुनाइए, लाल बहादुर शास्त्री की कहानी सुनाइए, राजेंद्र प्रसाद की कहानी सुनाइए। बच्चा क्या होता है ना कि सुन के बहुत ज़्यादा अपने आप को उस कहानी में जीने लगता है बच्चा। आप किसी को कहानी सुनाएंगे तो बच्चा उसमें जिएगा, उसको लगेगा अरे हम भी राजेंद्र प्रसाद की तरह होते, अरे हम भी लाल बहादुर शास्त्री की तरह होते, अरे हम भी महात्मा गांधी की तरह होते। बच्चा जीता है उस कहानी में। बच्चों के साथ उस तरह का व्यवहार कीजिए। हम लोग तो कोशिश करते ही हैं, बच्चों को यहाँ पर तरह तरह कहानी सुनाते ही हैं। बच्चों को क्या करना चाहिए, एक अलग मैनर्स का बात बताइए, कहानी सुनाइए। सुन के लगता होगा कि अरे तो हमको भी पता है, सबको पता है सर जी क्या बोल रहे हैं, बिल्कुल सही आप बोल रहे हैं, करके तो देखिए। अगला बात है बच्चे की रुचि को समझना चाहिए। आखिर बच्चा करना क्या चाहता है? बच्चा वो खेलने का मन है, जबरदस्ती उसको गला पकड़ के बोलेगा पढ़ो, उस, उसको पढ़ने का मन है, उसको बोलेगा नहीं तुमको पढ़ाई नहीं करना, जाके तुम वो काम करो, कैसे होगा? बच्चे को एक सही रास्ते पे लाने के लिए उसके इंटरेस्ट को समझना पड़ेगा, क्या करना चाहता है। जैसे आप बोलेंगे मेरे बच्चे को डॉक्टर बनना है, आप समाज जानते हैं हमारे समाज में लड़का है तो इंजीनियर, लड़की है तो डॉक्टर, ये एक मेंटेलिटी हम लोग यहाँ बना हुआ है। खैर हम इसको तोड़ नहीं पाएंगे अकेले, हम तो कुछ नहीं कर सकते। मूवी बनी इसके ऊपर थ्री इडियट, आप जानते होंगे, उसमें भी बताया गया है, बहुत सारे जगहों पर बताया गया है कि ये हम लोग के मन में एक धारणा बैठी हुई है।
हम इसके बारे में कोई बात नहीं करेंगे, बस इतना ही बोलेंगे बच्चा जो करना चाहता है आप उसको समझिए। और मान लेते हैं बच्चा अगर एक डॉक्टर बनना चाहता है, हम उदाहरण दे रहे हैं, बच्चा एक डॉक्टर बनना चाहता है, बच्चा एक इंजीनियर बनना चाहता है, बच्चा एक साइंटिस्ट बनना चाहता है, बच्चा कुछ भी बनना चाहता है, एक क्रिकेटर बनना चाहता है, उसको शुरू से ही वही माहौल देने का कोशिश करें जिसमें उसका इंटरेस्ट है। क्योंकि आज के समय में आप समझें इस बात को कि सिर्फ पढ़कर ही बच्चा ग्रो नहीं कर सकता है। ग्रोथ का मतलब क्या होता है? सिर्फ पैसा कमाना कि वो डॉक्टर बन गया, वो इंजीनियर बन गया, ऐसा नहीं है। ग्रोथ हर क्षेत्र में अनलिमिटेड है, स्काई इज द लिमिट है। कोई बोलेगा बैट बॉल में कोई अमीर हो सकता है, सचिन तेंदुलकर को देखिए, धोनी साहब को देखिए, क्या ये लोग गरीब हैं? कोहली साहब को देखिए, हार्दिक पांड्या को देखिए, क्या ये लोग गरीब हैं? स्काई इज द लिमिट है उनके लिए। जीवन में वो कुछ भी कर सकते हैं। आप खेलने में कोई पीछे नहीं रह सकता, बहुत आगे तक जा सकता है। पढ़ाई में बहुत आगे लोग जा सकते हैं, हर क्षेत्र में आप आगे जा सकते हैं। बच्चे को इंटरेस्ट देखिए और शुरू से ही धीरे-धीरे उसके सपोर्ट में लग जाइए कि बच्चा कैसे मेरा आगे बढ़ सकता है, कैसे निकल सकता है। अगर उसको क्रिकेट में रुचि है तो क्रिकेट में ध्यान दीजिए, फुटबॉल में रुचि है तो फुटबॉल में ध्यान दीजिए, अगर वो उसको पढ़ाई में रुचि है तो उसको पढ़ाई में सपोर्ट कीजिए। बहुत लोग बोलता है कि सर मेरी पत्नी तो बहुत पढ़ी लिखी नहीं है, वो बहुत ज़्यादा बता नहीं सकती है, उसकी इंग्लिश कमज़ोर है। अरे कोई दिक्कत नहीं है भैया, कमज़ोर है तो कोई बात नहीं। बहुत लोग बोलते हैं कि सर हम तो बाहर कमाने चले जाते हैं, मेरी पत्नी घर पे रहती है, वो पढ़ी लिखी कम है। कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम लेके बैठिए तो सही। आपको पढ़ने नहीं आता है कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, उसको साथ में लेके बैठिए तो सही, समय बिताइए उसके साथ। लेके बैठिएगा, दो दिन नहीं बैठेगा, चार दिन नहीं पढ़ेगा, पाँच दिन नहीं पढ़ेगा, एक महीना नहीं पढ़ेगा, बत्तीसवां दिन, पैंतीसवां दिन, चालीसवां दिन उसको लगेगा अरे यार बैठे बैठे बोर हो रहे हैं, चल किताब पलट लेते हैं। फिर किताब पलटेगा, बोलेगा चलो यार थोड़ा सा एक लाइन पढ़ लेते हैं, फिर दस लाइन पढ़ेगा, फिर पेज पढ़ेगा, फिर दस पेज पढ़ेगा, फिर उसको आदत हो जाएगी पढ़ने की। हम लोग तो उसको लेके नहीं बैठते हैं। बहुत बड़ा एक समस्या है दोस्त हमारे समाज में, महिलाएँ अपने बच्चे को हीरो तो बनाना चाहती है, साइंटिस्ट तो बनाना चाहती है, लेकिन उसके पीछे ध्यान बहुत नहीं देती हैं। अरे बच्चा आपका है, ध्यान आपको देना है। आप जाइएगा शर्मा जी के यहाँ, आप जाइएगा सिंह जी के यहाँ, आप जाइएगा चड्डा साहब के यहाँ, उनकी पत्नी से बात कीजिएगा, फालतू गप कीजिएगा, लेकिन कम से कम इतना देखिए बच्चा आपका है, उसको कम से कम दो चार घंटा साथ में लेके बैठे। बच्चा आपका है यार, कम से कम इतना तो सोचिए कि मेरा बच्चे का ग्रोथ होना है, जरूर होगा फायदा। बच्चे के अंदर में बहुत सारी परेशानी होती है, वो शेयर नहीं कर पाता आपके साथ। पता है बच्चा, जैसे मेरी भी बेटी है, उसको परेशानी होती है, उसको समझ में नहीं आता है, कभी-कभी वो आपसे डरती है, आपसे शेयर नहीं करती है। आपको उसके साथ घुल मिल के रहना चाहिए ताकि वो अपनी परेशानियों को आपके साथ शेयर करे।
आप उसकी परेशानी को समझें, डांटने के पहले समझें, समझने के बाद रिस्पॉन्ड करें। हम ये नहीं बोलते कि डांटिए मत, ये नहीं बोलते कि दो चार थप्पड़ नहीं लगाइए, जरूर लगाइए, लेकिन जहां जरूरत है वहां लगाइए ना। हर जगह पर आप थप्पड़ नहीं लगा सकते, हर जगह उसको मार नहीं सकते, हर जगह डांट नहीं सकते। जहां जरूरत है वहां डांटिए, जहां जरूरत है वहां उसको पीटिए, जहां जरूरत है समझाने की समझाइए, जैसा जगह वैसा काम। लेकिन पहले समझेंगे तब तो उसकी परेशानी को समझिए, क्या उसको तकलीफ हो रही है ग्रो करने में। अगला है दोस्त, उनको हमेशा पॉजिटिव रहने के लिए प्रेरित करें। क्या होता है ना कि बच्चा बहुत जल्दी डिप्रेस हो जाता है, निगेटिव हो जाता है। आप डांट देंगे बस मुंह बना के बैठ जाएगा, कोई कुछ बोल दिया मुंह बना के बैठ जाएगा, क्लास में नंबर कम आ गया मुंह बना के बैठ जाएगा, क्लास में फलना बच्चा फर्स्ट कर गया हम सेकेंड कर गए, बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाएगा। आप बहुत सारा का, ये न्यूज़ में, अखबार में आप पढ़े होंगे कि बच्चा अच्छा स्कोर नहीं कर पाया, फांसी लगा लिया, आत्महत्या कर लिया, इस तरह का फालतू का बात क्यों? बच्चा ये करता है इसलिए करता है क्योंकि बचपन से माता-पिता बच्चे के ऊपर अननेसेसरी प्रेशर डाल के रखते हैं, तुमको ये करना ही है, नहीं तो तुम्हारा क्या होगा, शर्मा जी क्या बोलेंगे, सिंह जी क्या बोलेंगे। अरे भैया जिंदगी आपके साथ बिताना है तो शर्मा जी और सिंह जी क्या करेंगे? सिंह जी और शर्मा जी अपने बच्चे को देखें, आप अपने बच्चे को देखें। देखना यह है कि मेरा बच्चा क्या कर रहा है। आपको अपने बच्चे पे ध्यान देना चाहिए। अरे भैया उसका 98 आया, आपके बच्चे का 90 आ गया तो क्या फर्क पड़ता है? स्कूल का मार्क्स आपके बच्चे का सक्सेस का पैरामीटर नहीं हो सकता है किसी भी कंडीशन में दोस्ती। तो आपको पूरा, आप लोग सभी माता-पिता से विनम्र विनती है कि ध्यान दें इस बात को, स्कूल का नंबर आपके बच्चे का सफलता का पैरामीटर नहीं है। अगर यही होता तो आप यूपीएससी का रिजल्ट उठा के देखिए, जेई का रिजल्ट उठा के देखिए, इंजीनियर का रिजल्ट उठा के देखिए, सब बच्चा शुरू से ही तूफान नहीं होता है, आगे चलकर वो हो सकता है, आज नहीं है कल हो सकता है। सचिन तेंदुलकर के बारे में तो आप देख ही रहे हैं, धोनी साहब के बारे में आप देख ही रहे हैं, कोहली साहब के बारे में आप देख ही रहे हैं, हमको बताने की जरूरत नहीं है, उनकी कहानी चरितार्थ है। मुश्किल से वो लोग पढ़े, जैसे तैसे वो लोग मैट्रिक इंटर जो भी करना था किए, और आज देखिए उन लोगों का सफलता। इतने सारे जो आईएएस हैं, आईपीएस हैं, हाँ बड़े-बड़े अधिकारी हैं, क्या शुरू से ही वो लोग स्कूल के टॉपर थे क्या? नहीं, शुरू से स्कूल के टॉपर नहीं थे वो, लेकिन आज इतने बड़े-बड़े पद पे हैं ना। तो बच्चों को गला दबा के नहीं पढ़ाइए, उसको सिखाइए ना कि बढ़ बेटा, बढ़ बेटा, बढ़ बेटा, बोलिए ना क्या दिक्कत है, कर बेटा, कर बेटा, कर ना बेटा, क्या दिक्कत है। गला पकड़ के नहीं पढ़ा सकते आप उसको।
उसको हमेशा पॉजिटिव रहने के लिए सिखाइए कि तू पॉजिटिव, ठीक है, बोलिए ना उसको, नहीं आया ना कोई बात नहीं बेटा, तू कर लेना, अगली बार कर लेना। अरे इस बार नहीं हुआ कोई बात नहीं, अगली बार कर लेना, लेकिन हाँ अगली बार जरूर कर लेना। अरे कुछ ना कुछ उसको लालच दीजिए ना करने का। आजकल का बच्चा को कुछ ना कुछ लालच दीजिए, ऐसा चीज़ बोलिए कि जो उसको पसंद हो, खिलौना दे देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे, वहाँ घुमा देंगे, ये चीज़ सिखा देंगे करके दिल लालच दे दीजिए। पढ़ने का लालच दीजिए बच्चा को, बच्चा करेगा, जरूर करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि हम लोग उसे सही रास्ता नहीं दिखाने की कोशिश करते। माता पिता का बहुत बड़ा रोल है दोस्त। माता पिता का जितना बड़ा रोल है ना, उतना बड़ा धरती पे कोई नहीं है। माँ भगवान है, साक्षात देवी है, पिता साक्षात भगवान है, देवता हैं। अगर वो लोग अपना फर्ज भूल जाएंगे तो बच्चा कहाँ जाएगा? अगर भक्त भगवान अगर छोड़ दे भक्त को तो भक्त का क्या होगा सोचिए। हम लोग भगवान का रोज भजन करते हैं, भगवान हमेशा भक्त पे ध्यान रखते हैं, तो माँ तो देवी है ना, माँ तो भगवान है ना, पिता तो भगवान है, तो क्यों अपने बच्चे को छोड़ देते हैं? हमेशा उनको पकड़ के चलिए ना, उनका बाँह थामिए ना, कैसे नहीं वो आगे बढ़ेगा? आप तो देवी देवता हैं, क्यों नहीं आप ध्यान देते हैं अपने भक्त पे? ध्यान दीजिए। बच्चा को सबसे बड़ा चीज है पता है क्या, उसको कभी मत कहिए कि तुमसे ये नहीं होगा। उसको कभी मत कहिए कि तुमसे ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा तुमसे? तुमसे जरूर होगा। कोई बच्चा बोलता है हमसे नहीं बन रहा है, क्यों नहीं बन रहा तुमसे? अरे भैया आप बना सकते हैं तो ये क्यों नहीं बनाएगा? चिंटू बना सकता है तो मंटू क्यों नहीं बना सकता है? भगवान जी सबको सेम दिमाग देके भेजे हैं। आपके पास भी उतना ही दिमाग है जितना मेरे पास दिमाग है, तो हमसे सवाल बन सकता है तो आपसे क्यों नहीं बन सकता है? हम सबसे हो सकता है। भगवान जी हम लोग का दिमाग सेम देके भेजे हैं, सबके पास बराबर दिमाग है। जो जितना अपने दिमाग को यूज करेगा वो उतना ग्रो करेगा, एकदम स्पष्ट बात है। अरे चाकू को देखिए ना भैया, जितना चाकू से काटिएगा चाकू का धार खत्म नहीं होता है, वही चाकू को रख दीजिएगा जंग लग जाएगा, चाकू खराब हो जाएगा, कटना उसका, उसका चाकू का धार खराब हो जाएगा। तो यूज कीजिए ना, हमारा दिमाग तो चाकू ही है ना, चाकू को जितना यूज कीजिए उतना ग्रो करिए, धार लगेगा रहेगा, हम चमचम करेगा, एकदम चकचक मारेगा दोस्त। इसी पे एक कहानी था संदीप माहेश्वरी साहब का, आपको बताया ना, वो किसी का मोहताज नहीं है, उनको कोई परिचय देने की ज़रूरत नहीं है। उनका एक स्टोरी है, अभी आपको हम दिखा देते हैं, वीडियो में देखिए डाल देते हैं। बहुत लाजवाब है दोस्त, बहुत लाजवाब है। बच्चे को बहुत बढ़िया से सिखाइए, बहुत बेहतरीन तरीके से सिखाइए, बच्चा बहुत आगे बढ़ेगा, बहुत आगे बढ़ेगा। बच्चे को कभी भी गलत चीज़ ना सिखाएं।
आप कुछ भी करते हैं, बच्चा आपको देख के सीख जाता है। आप बोलते हैं कि मेरा बेटा श्रवण कुमार बनना चाहिए, खुद आप जाकर रावण वाला काम कर रहे हैं। अरे श्रवण कुमार कैसे बनेगा, आप खुद रावण वाला काम करते हैं। तो श्रवण कुमार वाला काम आप भी तो कीजिए तो बच्चा श्रवण कुमार बनेगा। जैसा सोचते हैं वैसा तो कीजिए। बच्चा तो श्रवण कुमार है ही, बच-, पैदाइशी श्रवण कुमार है वो, आप उसको रावण बना देते हैं। समाज रावण बना देता है, माहौल रावण बना देता है। तो कम से कम बच्चे पे ध्यान दीजिए, उस समाज में मत रखिए, उस परिवेश से बचाने की कोशिश कीजिए, जहाँ हर संभव प्रयास कीजिए, जहाँ तक हो सके बच्चे को संभाल के रखिए, बच्चा आपका है। चलिए दोस्त, कहानी को एंजॉय कीजिए, बच्चे के साथ बहुत अच्छा व्यवहार कीजिए, हमेशा पॉजिटिव चीज़ सिखाइए, निगेटिव कभी मत सिखाइए, उसको कभी मत बोलिए कि तुमसे ये नहीं हो सकता है। अच्छे लोगों की कहानियाँ सुनाइए, उसको एक अच्छा माहौल दीजिए, एक अच्छा इंसान बनाइए। लगता है आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.
ये कहानी है दो बच्चों की जो एक गाँव में रहते थे। उनमें से एक छह साल का था और एक दस साल का। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, बिल्कुल शोले के जय और वीरू जैसे। दोनों हमेशा साथ साथ रहते, साथ साथ खेलते, साथ साथ खाते पीते, साथ साथ नहाते धोते। नहीं, धोते नहीं, ये थोड़ा ज्यादा हो गया। तो एक दिन वो दोनों गाँव से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक कुएँ में गिर गया। गिर गया और जोर जोर से चीखने चिल्लाने लग गया क्योंकि उसको तैरना नहीं आता था। अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा सा, छह साल का, उसने अपने आसपास में देखा और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं दिखा जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए। और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे जिसपे एक रस्सी बंधी हुई थी। उसने एक सेकंड भी वेस्ट नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके कुएँ में फेंक दिया और अपने दोस्त को बोला कि पकड़ ले इसको। उसके दोस्त ने पकड़ा और वो अपनी पूरी ताकत लगा करके पागलों की तरह उसको खींचने लगा। खींचता रहा, खींचता रहा, खींचता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे से बच्चे ने, छह साल के, और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था। खींचता रहा, खींचता रहा और तब तक नहीं रुका जब तक उसने अपने दोस्त को बचा नहीं लिया, जब तक वो बाहर नहीं आ गया। अब यहाँ तक तो ठीक था, यहाँ तक तो ये कहानी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही ये दो बच्चे जब दोनों एक हो गए, जब बाहर आए और आकर के गले मिल रहे, रो रहे और खुश हो रहे, एक तरफ से उनको डर भी लग रहा था। डर था कि अब गाँव जाएँगे तो बहुत पिटाई होगी जब उनको बताएँगे कि ऐसे हम कुएँ में गिर गए और ये सब चीजें हुई। लेकिन मजे की बात, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो जब गाँव गए और जा करके उन्होंने अपने घर वालों को बताया, बाकी गाँव वालों को बताया, तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाँव वालों ने। और वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक थे, क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके। तो इतने बड़े बच्चे को इतनी ऊपर खींचना तो बहुत दूर की बात है।
लेकिन एक आदमी था उस गाँव में, उसने विश्वास कर लिया। उनको सब रहीम चाचा कहते थे, उस गाँव के सबसे समझदार बुजुर्गों में से एक। और सबको लगा कि यार ये कभी झूठ नहीं बोलते, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई ना कोई बात होगी, कोई ना कोई वजह होगी जिस वजह से ऐसा कह रहे हैं। और फिर सारे गाँव वाले इकट्ठे होकर के उनके पास में गए और जाकर के बोले कि देखो जी, हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा, आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो उनको हँसी आ गई। वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बताऊँ, वो बच्चा बता तो रहा है उसने कैसे किया। बाल्टी को उठा करके कुएँ में फेंका, उसके दोस्त ने बाल्टी को पकड़ा, उसने रस्सी को खींचा और अपने दोस्त को बचा लिया। तो आपको पता तो है उसने कैसे किया, बच्चा बता तो रहा है, इसमें मैं क्या बताऊँ। तो सारे गाँव वाले उनकी शक्ल देख रहे। फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर पाया, सवाल ये है कि वो ये क्यों कर पाया, कि उसके अंदर इतनी ताकत कहाँ से आई है। और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है, सिर्फ एक, कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया, उस टाइम पे उस जगह पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को यह बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता। बोले कोई नहीं था, कोई नहीं, यहाँ तक कि वो खुद भी नहीं, वो खुद भी नहीं।